हेलो फ्रेंड्स, तो welcome. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं ढोकला बनाने वाली हूँ। तो ढोकले की recipe लेकर आई हूँ। तो देखिए यहाँ पे सूजी ले ली है मैंने। सूजी मैंने एक बड़ी कटोरी सूजी ली है। थोड़ा सा मैंने दही डाल दिया इसमें, नमक डाल दिया है और तेल डाल दिया है। और ये सब डालने के बाद में मैंने इसमें पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद में मैंने एक चम्मच से इसे मिला लिया है। तो ये घोल हमारा अच्छे से तैयार कर लेंगे हम। और फ्रेंड्स, आपको पता है, थंबनेल के हिसाब से पता लग ही गया होगा कि मैं कौन सा ढोकला बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं colourful dhokla बनाने वाली हूँ। तो देखिए सूजी हमने अच्छे से मिला ली है, पानी डाल दिया है और, और अच्छे से ये सूजी मिल जाएगी। उसके बाद हम थोड़ी देर के लिए इसे ढककर रख देंगे। तो 10 मिनट के लिए रखी थी मैंने ढककर। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने केक टिन और केक टिन के अंदर मैंने लगा दिया है तेल। तो देखिए हाथों से लगाया है मैंने तेल ताकि अच्छे से इसमें तेल लग जाए। और तेल लगाने के बाद में फिर हम इसको साइड में रख देंगे। यहाँ पे जो हमारा बैटर हमने तैयार करके रखा था ना सूजी वाला, वो देख लेते हैं। तो देखिए किस तरह से हमारी सूजी फूल के तैयार हो गई है। तो चलिए इसके तीन भाग कर लेते हैं। थोड़ा सा मैंने पानी डाल के और पतला कर लिया इसे, और अब तीन भागों में हम बांट लेते हैं इसे, क्योंकि कलरफुल बना रहे हैं। तो तीन बर्तन ले लिए हैं मैंने और तीन ही में मैं अलग-अलग डाल दूँगी ये बैटर। तो देखिए, और बराबर के हिस्से में लेना है, कम या ज़्यादा नहीं लेना है। यहाँ पे ले लिया है एक इनो का पैकेट, और इनो मैंने देखिए ये वाला लिया है। तो इनो डाल दिया है थोड़ा सा, उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल दिया है और बस चम्मच से मिला लूँगी। और चम्मच से अच्छे से मिलाने के बाद में यहाँ पे हम केक टिन ले लेंगे और केक टिन के अंदर हमारा ये बैटर डाल देंगे। तो देखिए मैंने डाल दिया है। और फिर इसे केक टिन के अंदर डालने के बाद में यहाँ पे तपेली में मैंने पानी रख दिया है। आप चाहो तो नीचे नमक या बालू भी रख सकते हो। मैंने पानी रखा है, एक स्टैंड रख दिया है, उसके ऊपर केक टिन रख दिया है। फिर जो कटोरी वाला हमारा बैटर था उसके ऊपर भी हमने इनो डाल दिया है, एक थोड़ा सा कलर डाल दिया है। यहाँ पे कलर मैंने ग्रीन डाला है, आप आपकी पसंद से कलर डाल सकते हो, कोई भी कलर। अगर आपको कलरफुल बनाना है तो, अगर आपको कलरफुल नहीं बनाना तो सूजी का ऐसे भी ढोकला आप बना सकते हो। तो देखिए यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर डाल दिया है। अब इसे मिला लेते हैं अच्छे से। और अच्छे से मिलाने के बाद में हमने जो वो बैटर वाइट वाला डाला था और तपेली में रखा था ना, उसको हमने कुछ भी पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था। और ये देखिए बैटर हमारा थोड़ा सा टाइट हो गया है। उसके बाद में फिर हमने ये वाला ग्रीन वाला बैटर इसके ऊपर डाला है।
तो इसे चम्मच से फैला लेंगे हम अच्छे से और सब दूर से अच्छे से लगा देंगे। तो देखिए बैटर लगा दिया है, फिर से ढक दिया है। फिर ये एक बैटर और था, इसमें मैंने ऑरेंज फ्रूट कलर डाला है। तो ये देखिए कलर डाल दिया है, फिर इनो डाल दिया है और इनो और कलर डालने के बाद फिर थोड़ा सा पानी डाल दिया है। फिर से इसे भी मिला लेंगे हम और इसे भी हम अच्छे से मिलाने के बाद में जैसे हमने पहले पाँच मिनट तक रखा था ना, ऐसे वो ग्रीन वाला भी रहने देंगे तपेली में और उसके बाद फिर ये पीला वाला डालेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे अब ये पीला वाला डाल रही हूँ मैं, तो इसको भी हम चम्मच से ऐसे ही फैला देंगे जैसे वो पहले वाला फैलाया था ना, बस उसी तरीके से ये भी फैला देंगे। तो यहाँ पे मतलब एकदम से ना ऐसा नहीं कि एक जगह लगा दिया और एक जगह सूखा रह गया है, ऐसा नहीं, सब दूर से अच्छे से लगाना है। फिर ढक दिया हमने। ढकने के बाद कुछ भी मैंने इसे रखा था, बीस पच्चीस मिनट तक रखा था। उसके बाद चाकू से देख रही हूँ मैं, तो यहाँ पे ढोकला हमारा तैयार है। थोड़ा ठंडा हो जाएगा उसके बाद फिर हम निकालेंगे इसे। जब तक तड़के की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने तेल रख दिया है, तेल में जीरा डाल दिया है मैंने। जीरा हमारा अच्छे से छटक गया। उसके बाद राई के दाने डाल दिए हैं और राई भी हमारी अच्छे से छटक गई थी। उसके बाद हरी मिर्ची डाल दी है। हरी मिर्ची डालने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मैं कड़ी पत्ता, जो कि मीठा लीम है, तो बस यही डाल रही हूँ। ये डाल सब डालने के बाद में हम थोड़ी देर तक ऐसे ही चम्मच को चला लेंगे। फिर पानी डाल दिया है मैंने, पानी थोड़ा सा ही डाला है मैंने, ज़्यादा नहीं डाला है। और यहाँ पे एक चम्मच चीनी डाल रही हूँ मैं, तो बस। और खटास के लिए मैं अभी इसमें कुछ भी नहीं डाल रही, नींबू वगैरह कुछ भी नहीं डाल रही, क्योंकि मैंने उसके अंदर दही डाल रखा और दही मेरा खट्टा था। तो ये देखिए ठंडा हो गया है, तो मैं यहाँ पे चाकू से राइट साइड से इसे निकाल लूँगी और उसके बाद हाथों से थपथपा कर इसे निकाल लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ colourful dhokla हमारा, और लग रहा है ना एकदम से स्पॉन्जी, तो कितना बढ़िया बना है। और देखिए मैं इधर से भी आपको दिखा देती हूँ। तो अब कट लगा देते हैं इसमें। मैं कट लगा रही हूँ तो आपको दिख रहा होगा फ्रेंड्स कितना अच्छा स्पॉन्जी बना है। मतलब ये सूजी का ढोकला बहुत बढ़िया बनता है और जितना अच्छा दिख रहा है उतना ही अच्छा टेस्ट इसका खाने में भी है, खाने में भी बहुत बढ़िया लगता है ये और जल्दी भी बन जाता है। तो ये देखिए मैंने कट लगा दिए हैं। अब इसे पलटा के एक बार फिर से कट लगा देंगे हम और इस जो पहले कट लगाए थे उसी तरीके से पूरे ढोकले पर कट लगा देंगे। और ढोकले पर कट लगाने के बाद में जो तड़का हमने तैयार किया था ना, बस वही तड़का इसके ऊपर डाल देते हैं। तो ये देखिए तड़का डाल रही हूँ अभी मैं, और तड़के को हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने सारे ढोकले पे तड़का डाल दिया है और तड़का डालने के बाद में ये देखिए कुछ इस तरह से तैयार हुआ है। तो चलिए इसे खोल लेते हैं और निकाल कर आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है और एकदम से कलरफुल बना है। तो लग रहा है ना बिल्कुल देखकर मुंह में पानी आने वाली <laughs> जैसी recipe. बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, सच में एक बार ट्राई ज़रूर करना है colourful dhokla. आज का मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। Okay, bye bye.